तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata consumer products लिमिटेड के बारे में। एफएमसीजी सेक्टर की एक बहुत ही शानदार कंपनी, टाटा ग्रुप की एक दिग्गज कंपनी। और आज के दिन में अगर आप देखें तो थ्री परसेंट की हमको यहाँ पर शानदार तेजी देखने को मिली है। तो ये तेजी क्यों है, तो हम सभी को यहाँ पर दोस्तों पता है एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है Tata consumer products लिमिटेड में, वो है स्कीम ऑफ अरेंजमेंट की यहाँ पर बिजनेस रिस्ट्रक्चरिंग होने जा रही है। तो इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से आपको मैं एक चार्ट के थ्रू यहाँ पर समझाना चाहूंगा कि किस तरीके से ये पूरी रिस्ट्रक्चरिंग हो रही है, रीऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर किया जा रहा है बिजनेसेस का। तो वो आपको मैं एक चार्ट के माध्यम से बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से समझा दूंगा। एंड साथ ही में यहाँ पर मैनेजमेंट ने क्या कहा है इस रिस्ट्रक्चरिंग को लेकर, यहाँ पर किस तरीके से वैल्यू क्रिएट होगी शेयर होल्डर्स के लिए, वो भी आपको बताऊंगा। मैनेजमेंट का स्टेटमेंट आपके साथ यहाँ पर मैं साझा करने वाला हूँ और थोड़ा सा बिजनेस को समझेंगे फंडामेंटली, फाइनेंशियली कहाँ पर ये नजर आता है एंड टेक्निकल चार्ट पे क्या बाइंग लेवल नजर आते हैं अगर आपको इसमें बाइंग करना है। आगे अगर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव क्या है आपका, शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से आपको कैसे यहाँ पर देखना चाहिए, तो उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो ओवरऑल वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव है, इंटरेस्टिंग है, बिना स्किप करे प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर मैं डी merger के रिगार्डिंग डिटेल देना चाहूँगा। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये जो अपडेट है कल ही की लेटेस्ट अपडेट है, जहाँ पर स्कीम ऑफ अरेंजमेंट हमको होता हुआ देखने को मिलेगा। जो यहाँ पर डी merger भी होता हुआ देखने को मिलेगा, डी merger भी होता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये पूरा एक ऑफिशियल लेटर है, 36 पेज का, यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से समझ में नहीं आएगा। तो इसको मैं आपको जो इस अमलगमेशन को और डी merger को सिंप्लीफाइड तरीके से समझाना चाहूँगा एक चार्ट के माध्यम से। तो आप देखिए दोस्तों, तो जो tata coffee का बिजनेस है it will be merge in the TCPL in two steps. तो दो स्टेप्स में कैसे ये मर्ज होगा। सबसे पहले तो जो प्लांटेशन बिजनेस है tata coffee का, ठीक है, वो यहाँ पर मर्ज हो जाएगा टीबीएफएल में, जो कि यहाँ पर फूड एंड बेवरेजेस वाला बिजनेस है टाटा का, ठीक है, टीबीएफएल का, तो उसमें मर्ज हो जाएगा प्लांटेशन वाला बिजनेस। और सेकंड स्टेप में बात करें तो बाकी का जो बचा बिजनेस है, जो इंडिया का स्टैंड अलोन बिजनेस है, वियतनाम का बिजनेस है और एट ओ क्लॉक जो इनके ब्रांड हैं दूसरे जो tata coffee के अंडर आते हैं, टेटली वगैरह, ठीक है, टाटा टी वगैरह, वो यहाँ पर मर्ज हो जाएगा टीसीपीएल में। यानी कि जो मेन एंटिटी है Tata consumer products लिमिटेड में, वो बाकी का बिजनेस मर्ज हो जाएगा। और हर दस शेयर पे यहाँ पर टीसीपीएल के तीन शेयर मिलने वाले हैं tata coffee के शेयर होल्डर्स को। मतलब tata coffee के शेयर होल्डर्स के अगर दस शेयर हैं तो उनको टीसीपीएल के तीन शेयर यहाँ पर मिल जाएंगे। चलिए चार्ट से समझते हैं, थोड़ा सा और सिंप्लीफाइड तरीके से आपको समझाना यहाँ पर चाहूँगा। तो देखिए अभी Tata consumer products लिमिटेड में प्रमोटर्स के पास है thirty four point six eight percent, public के पास है sixty five point three two और इस पब्लिक में यहाँ पर एफ I Is भी है, यहाँ पर डी I Is भी हैं और रिटेल निवेशक भी है। और टीसीपीएल यहाँ पर ओन करती है दो कंपनीज को, Tata coffee and TBFL. TBF, TBFL मतलब जो बेवरेज एंड फूड वाला जो बिजनेस है, जो यहाँ पर टाटा का, जहाँ पर बेसिकली यहाँ पर टाटा सॉल्ट और जो दाल पल्सेस वगैरह और संपन्न वाले जो ब्रांड आते हैं वो एक बिजनेस है। tata coffee के अंडर भी एक बिजनेस आता है, प्लांटेशन बिजनेस। तो अब ये क्या हो रहा है कि प्लांटेशन जो बिजनेस है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए प्रपोज्ड स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है। आई होप यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा। टीसीपीएल में tata coffee, टीसीपीएल ओन करता है 57.48 tata coffee में, और टीबीएफएल में 100% यहाँ पर ओन करता है। और टीसीपीएल के अंडर ही जो टाटा टी, टा, जो टा, जो टाटा सॉल्ट है, दाल है, पल्सेस है, संपन्न वाला ब्रांड है, वो पूरा इसी के अंडर आता है, जो जहाँ पर मार्केट लीडरशिप है टीसीपीएल की, ठीक है। अब यहाँ पर प्रपोज्ड स्ट्रक्चर क्या है, तो टीसीपीएल में आप अगर आप देखेंगे तो टीसीपीएल में अब मर्ज हो जाएंगे जो इंडिया का स्टैंड अलोन बिजनेस है वियतनाम एंड एट ओ क्लॉक वाला, ये मर्ज हो जाएगा यहाँ पर, और टीसीपीएल के अंडर आ जाएगी 100% यहाँ पर सब जो है ओनरशिप हो जाएगी टीबीएफएल में, और इसमें प्लांटेशन वाला बिजनेस मर्ज हो जाएगा। मतलब जो पहले टाटा सॉल्ट था, ठीक है, टाटा जो, जो दाल है, पल्सेस हैं, संपन्न वाला ब्रांड है, उसमें यहाँ पर अब प्लांटेशन वाला बिजनेस भी यहाँ पर मर्ज हो जाएगा, जहाँ पर ये बेसिकली कॉफ़ी वगैरह जो है मैन्युफैक्चर करते हैं, वो ये सारे यहाँ पर मर्ज हो जाएगा। तो अब ये सिंप्लीफाइड स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। आई होप दोस्तों यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा किस तरीके से यहाँ पर ये merger एंड डी merger होता हुआ हमको नजर आ रहा है। देखिए प्लांटेशन वाला बिजनेस डीमर्ज हो जाएगा tata coffee में से, एंड यहाँ पर टीबीएफएल में ये वाला जो है बेसिकली मर्ज हो जाएगा। तो जिसके पास भी tata coffee के 10 शेयर होंगे उसको टीसीपीएल में 3 शेयर मिल जाएंगे। तो आप इसको पॉज करके इसको अच्छी तरीके से भी समझ सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर होप करूंगा कि आपको समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं यहाँ पर मैनेजमेंट ने क्या कहा है इसको, इस, इस रिस्ट्रक्चरिंग को लेकर। तो जो सुनील डिसूजा है उन्होंने कहा है जो ये रिस्ट्रक्चरिंग है ये इनिशिएटिव is in line है with the Tata consumer product strategic priorities. जो इनकी स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटीज़ हैं उसको ध्यान में रखते हुए ये यहाँ पर इनिशिएटिव लिया गया है रिस्ट्रक्चरिंग का। देखिए इससे फ़ायदा क्या होगा, एक तो दोस्तों यहाँ पर जो है पूरा जो बिजनेस रिस्ट्रक्चर होने के बाद यहाँ पर क्या होगा, एक सिंप्लीफाइड स्ट्रक्चर हमको होता हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो सब्सिडरीज हैं उसमें भी अलग बिजनेस हैं, फिर यहाँ पर Tata consumer 100% किसी में ओन कर रहा है, 50-60% किसी में ओन कर रहा है, तो बिल्कुल ये सिंप्लीफाइड हो जाएगा। तो अगेन सिंप्लीफाइड स्ट्रक्चर होना किसी भी बिजनेस के लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी चीज़ है। साथ ही साथ ऑपरेशनल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव सिनर्जीज यहाँ पर, अ, हमको वो मिलती हुई देखने को मिलेगी, और फाइनेंशियली ऑल्सो यहाँ पर शेयर होल्डर्स के लिए फ़ायदा होगा। अब इन्होंने क्या बोला है देखिए, This exercise will enable us to better leverage our supply chain, customer focus business verticals हो जाएंगे and accelerate decision making and execution. तो एग्जीक्यूशन भी यहाँ पर बेहतर होते हुए नजर आएंगे। एंड ये एक स्टेपिंग स्टोन है बेसिकली। यहाँ पर हो सकता है भविष्य में हमको और भी यहाँ पर सिंप्लीफिकेशन होता हुआ देखने को मिले, ये तो बात की बात है, लेकिन हो सकता है आगे भी हमको रिस्ट्रक्चरिंग होती हुई देखने को मिले। तो यहाँ पर देखिए ऑपरेशनल, एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल सिनर्जीज यहाँ पर होती हुई नजर आएंगी। एंड यहाँ पर कहना है डिसूजा साहब का कि देखिए we are confident that this will create significant value for our stakeholders. तो यहाँ पर स्टेक होल्डर्स के लिए एक वैल्यू क्रिएट होती हुई नजर आएगी। और साथ ही में उन्होंने क्या बोला है देखिए यहाँ पर, अगर मैं आपको और इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहूँ देखिए यहाँ पर After merging the consumer product business of Tata Chemicals with Tata Global Beverages, the company was renamed TCPL. ये तो हम सभी को पता है, ये पुरानी बात है। Now owns brands like Tata Salt, Tata Tea, Tetley, 8 O'Clock, Himalayan Water, Tata Water Plus, Tata Gluco Plus. Its food portfolio includes brands such as Tata Salt, Tata Sampann, Tata Soulful, Tata Q. The Tata Group firms aspire to be a formidable player in the FMCG category by expanding its play into the existing category and venturing into new areas. तो यहाँ पर दोस्तों आगे के भविष्य के लिए जो मैं आपको बता रहा था, एक जो लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है इनका भविष्य में ग्रो करने के लिए, उस इनिशिएटिव के तहत ये एक स्ट्रेटेजिक यहाँ पर डिसीजन लिया गया है मैनेजमेंट के द्वारा, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव हो सकता है, वैल्यू वैल्यू ल्यूक्रेटिव हो सकता है शेयर होल्डर्स के लिए। यहाँ पर वैल्यू अनलॉकिंग हमको होती हुई देखने को मिल सकती है, जैसा कि मैनेजमेंट ने भी यहाँ पर कहा है। तो ये हो गया दोस्तों बिजनेस रिस्ट्रक्चरिंग को लेकर। I hope यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा, नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको वहां पर क्लियर करने की कोशिश करूंगा। Tata consumer की बात करें दोस्तों, बिजनेस मॉडल बहुत ही गजब का बिजनेस मॉडल है। अगर मैं इनके बात करता हूं बिजनेस सेगमेंट की, तो देखिए ब्रांडेड टी बिजनेस में ये कंपनी काम करती है, जहां पर रेवेन्यू फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट रेवेन्यू इनके जो ब्रांडेड टी बिजनेस से ही आता है, जहां पर टाटा टी, टाटा टेटली जैसे ब्रांड हैं, एट ओ क्लॉक जैसे ब्रांड है, फिफ्टी परसेंट आता है टी बिजनेस से। अगर हम बात करते हैं फूड बिजनेस की, जो कि अभी मैंने जस्ट बताया आपको बेवरेज एंड फूड वाला जो बिजनेस है इनका, वहाँ पर इनका ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास रेवेन्यू है, जहाँ पर टाटा सॉल्ट आता है, टाटा, अ, जो दाल है, पल्सेस हैं, संपन्न वाला ब्रांड जो है इन्होंने क्रिएट किया है किचन के लिए, वहाँ पर पूरा ये इसको केटर करते हैं, जहाँ पर thirty percent market share, I think thirty five percent market share तो टाटा सॉल्ट में ही है। कॉफ़ी की बिजनेस बात करते हैं, जो कॉफ़ी वाला बिजनेस है, जो ब्रांडेड कॉफ़ी बिजनेस है, वहाँ पर करीब इलेवन परसेंट का रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, जहाँ पर tata coffee जैसे बड़े ब्रांड इनके, अ, जहाँ पर इनका नाम शुमार है, ठीक है, वो हो गया। बाकी रेस्ट इनका नॉन ब्रांडेड रेवेन्यू आता है। तो अब यहाँ पर और सिंप्लीफाइड होता हुआ हमको नजर आएगा। जो यहाँ पर बेसिकली कॉफ़ी वाला बिजनेस है इनका, वो यहाँ पर फूड एंड बेवरेजेस में मर्ज होता हुआ नजर आएगा। तो अगेन कंपनी काफ़ी अच्छी, कोई यहाँ पर प्रॉब्लम नजर नहीं आती। प्रॉफिट एंड लॉस उठा के आप देख सकते हैं, बैलेंस शीट उठा के देख सकते हैं। थोड़ा सा इनका यहाँ पर अगर बात करें तो रिटर्न रेशोज यहाँ पर थोड़े से कम होते हुए नजर आए हैं पिछले कुछ टाइम में, क्योंकि इन्होंने दोस्तों यहाँ पर बेसिकली बोरिंग को अपने थोड़े से बनाया। आप देखिए बोरिंग इनकी लगातार हमको बढ़ती हुई देखने को मिली है पिछले कुछ टाइम से, क्योंकि इन्होंने अपनी प्लांट एंड मशीनरी में काफ़ी निवेश किया है। साथ ही में इन्होंने अपने, अ, बिजनेस को यहाँ पर ग्रो करने के लिए कुछ एक्विजिशन भी किए थे। अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए एक स्ट्रेटेजिक एडिशन इन्होंने किया था नवंबर 2021 में टाटा क्यू का। और टाटा क्यू क्या है बेसिकली, यहाँ पर जो रेडी टू ईट मार्केट में दोस्तों इन्होंने रेडी टू ईट मार्केट में इन्होंने कदम रख दिया है थ्रू टू, अ, थ्रू टाटा क्यू। तो यहाँ पर रेडी टू ईट मार्केट को ये केटर करने वाले हैं। बहुत ही ज़बरदस्त साइजेबल अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर इस मार्केट में। आईटीसी ने भी आपको ध्यान हो तो पिछले कुछ टाइम पहले एक रेडी टू ईट सेगमेंट में भी उतर चुके हैं। तो रेडी टू ईट मार्केट यहाँ पर काफ़ी बड़ा है, आने वाले भविष्य में इंडिया जैसी इकोनॉमी में ये मार्केट ग्रो कर सकता है। तो इन्होंने एक स्ट्रेटेजिक एक्विजिशन यहाँ पर किया था, ठीक है, काफ़ी, क्योंकि काफ़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर इनको नज़र आ रही है। साथ ही में वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स भी यहाँ पर ये क्रिएट करने वाले हैं, जिसकी वजह से मार्जिन भी यहाँ पर इनके इंक्रीज होते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये एक एक्विजिशन था, आई थिंक 500 करोड़ या 400-500 करोड़ के आसपास का ये एक्विजिशन था। तो अगेन इसकी वजह से भी आपको थोड़ा सा यहाँ पर इनकी बोरिंग बढ़ती हुई देखने को मिली और बोरिंग बढ़ेगी तो कहीं ना कहीं return ratio, return on capital employed हमको थोड़ी समय के लिए यहाँ पर जो है कंप्रेस होते हुए नजर आएंगे, लेकिन अगेन फ्यूचर की देखा जाए तो अगेन आरओसी यहाँ पर इंप्रूव होते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये होगी दोस्तों सारी बातें। आई होप यहाँ पर आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। और रिसेंटली जीएम फाइनेंशियल ने करीब 800 के ऊपर टारगेट दिए हैं, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने सवा नौ सौ के ऊपर टारगेट इस कंपनी में दिए हैं। तो टारगेट की बात नहीं है दोस्तों, कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छा है, टारगेट तो देर सवेर हमको आते हुए देखने को मिल जाएंगे। लेकिन टेक्निकल चार्ट पर अगर आप देखें तो यहाँ पर एक अच्छी खासी गिरावट के बाद एक बेस बनता हुआ नजर आ रहा है, बेस के बाद एक रिवर्सल है और काइंड ऑफ अगर आप देखें तो एक यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पर inverse head and shoulder pattern बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। एक तो inverse head and shoulder pattern है विद वॉल्यूम है, अच्छा खासा वॉल्यूम यहाँ पर आ रहा है, एक्यूमुलेशन हो रहा है क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से हमको एफएमसीजी सेक्टर में यहाँ पर दबाव देखने को मिल रहा है, लेकिन नीचे के स्तरों पर एक्यूमुलेशन हो रहा है। अगर लॉन्ग टर्म का इसका नजरिया है तो यहाँ पर वो एक्यूमुलेट कर रहा है। एक और अगर मैं आपको टेक्निकल पैटर्न बताऊँ तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर basically cup and handle pattern भी बनता हुआ नजर आ रहा है। ये है जो ये कप है, ये हैंडल पैटर्न है, तो यहाँ पर विद वॉल्यूम एक जबरदस्त ब्रेकआउट हमको होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं धीरे धीरे। कंपनी बहुत जबरदस्त है, ग्रुप बहुत जबरदस्त है, एफएमसीजी सेक्टर में यहाँ पर ऐसे ब्रांड्स है इसके पास और ब्रांडेड बिजनेस से इसका 90% रेवेन्यू आता है। तो ब्रांड इक्विटी बहुत जबरदस्त है Tata consumer के पास। और संपन्न ब्रांड एक बार अगर इनका सक्सेसफुल हो गया तो हर किचन में हमको संपन्न ब्रांड की दाल, आटा, पल्सेस वगैरह देखने को मिलेंगे, जिस पे इनका काफ़ी फोकस है, काफ़ी यहाँ पर ये जो है फोकस कर रही है मैनेजमेंट, जैसे कि हर कॉन कॉल में यहाँ पर वो बात करते हैं। तो ये है दोस्तों पूरा एनालिसिस। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और इन्फॉर्मेटिव लगा है वीडियो तो दोस्तों एक कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको यहाँ पर वीडियो में ये जो रिस्ट्रक्चरिंग है समझ आई है या नहीं, नहीं आई है तो मैं आपको वापस से समझाने की कोशिश करूंगा। तो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.